Subscribe कीजिए defence squad channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट डिफेंस वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। हेलो डिफेंस लवर्स, स्वागत है आपका डिफेंस ज्ञान सीरीज के फ्रेश एपिसोड में। आप सभी को ध्यान होगा कि अभी कुछ ही दिनों पहले हमने अपने डिफेंस अपडेट सीरीज में आपको चाइना द्वारा विकसित की गई एक रेल गन के बारे में जानकारी दी थी, जिसमें हमने आपको बताया था कि असॉल्ट राइफल की तरह इस्तेमाल करने के लिए चाइना ने रेल गन के एक छोटे वर्जन को तैयार किया है। तो आज के एपिसोड में हम ये जानेंगे कि क्या ऐसा वाकई में संभव है कि रेल गन को छोटा करके उससे असॉल्ट राइफल की तरह इस्तेमाल किया जा सके, और अगर ऐसा है तो कैसे है, और अगर नहीं है तो क्यों नहीं है। हम इन सब चीजों के बारे में आज बात करेंगे। So without wasting any time, let's begin. Video में आगे बढ़ने से पहले हम आपको दो बातें स्पष्ट करना चाहेंगे। पहली, इस वीडियो में दिखाई गई सारी इमेजेस केवल रिप्रेजेंटेशनल पर्पस के लिए है, और दूसरी, हम इस वीडियो को ये समझ के बना रहे हैं कि जो भी व्यूअर्स इस वीडियो को देख रहे हैं उनको रेल गन की बेसिक नॉलेज पहले से है, यानी कि वे जानते हैं कि रेल गन क्या है। और अगर आप में से कोई ऐसा है जिन्हें रेल गन की बेसिक नॉलेज नहीं है तो हम उनको ये रिकमेंड करेंगे कि इस वीडियो को देखने से पहले आप हमारी रेल गन की वाली वीडियो देखें, जिसमें हमने आपको रेल गन के बारे में बताया है कि रेल गन क्या है और ये काम कैसे करती है, और उसके बाद ही ये वीडियो आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ आएगी। और हमने अपनी उस रेल गन वाली वीडियो का लिंक इस वीडियो के आई बटन में दे दिया है। तो चलिए अब आते हैं वीडियो के मेन टॉपिक पर। तो रिवीजन के तौर पर हम आपको रेल गन के बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में बता देते हैं। रेल गन एक ऐसा डिवाइस, एक ऐसा वेपन है जो किसी भी कन्वेंशनल गन के विपरीत प्रोजेक्टाइल को फायर करने के लिए कोई गन पाउडर या फिर किसी भी तरह के एक्सप्लोजिव के बजाय इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स का इस्तेमाल करता है, और इससे जो प्रोजेक्टाइल फायर किया जाता है उसकी रफ्तार मैक 7 यानी कि 8575 किलोमीटर प्रति घंटा तक होती है। और एक कंपैरिजन के लिए आप ये समझ लीजिए कि जो एक M16 rifle है उससे अगर कोई प्रोजेक्टाइल यानी कि अगर कोई बुलेट फायर की जाती है तो उसकी रफ्तार होती है करीब 930 मीटर पर सेकंड, जो कि किलोमीटर में होगी 3348 किलोमीटर प्रति घंटा। यानी कि रेलगन से फायर किया गया प्रोजेक्टाइल M16 rifle से फायर किए गए प्रोजेक्टाइल की तुलना में डबल से भी ज्यादा स्पीड में मूव करता है। लेकिन यहाँ पे जिस रेलगन की बात हो रही है वो कोई ऐसा हथियार नहीं है जिसे आप हाथ में पकड़कर फायर कर सकें। यहाँ पे बात हो रही है एक फुल साइज रेलगन की। लेकिन क्या ऐसा पॉसिबल है कि हम इस फुल साइज रेलगन को छोटा करके man portable बना सकें और उसे किसी असॉल्ट राइफल की तरह इस्तेमाल कर सकें? तो अगर एक्सपर्ट्स की माने तो इस रेलगन को थ्योरेटिकली man portable बनाया जा सकता है, लेकिन प्रैक्टिकली इसे पॉसिबल बनाने में अगर कोई बड़ी समस्या आएगी तो वो आएगी इसके पावर सोर्स की। क्योंकि अगर रेल गन प्रोजेक्टाइल को मैक 7 की रफ्तार से फायर कर पाती है तो वो केवल और केवल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स की वजह से, और उस लेवल की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स को जनरेट करने के लिए एक बहुत बड़ी अमाउंट में इलेक्ट्रिकल एनर्जी की लगातार सप्लाई की जरूरत पड़ती है। इसका मतलब यह है कि आप रेल गन को मिनिएचराइज यानी कि उसे छोटा करके एक man portable assault rifle की तरफ बना तो सकते हैं, लेकिन जब बात आएगी उससे प्रोजेक्टाइल को फायर करने की तो एक फुल साइज रेलगन जितनी रफ्तार से प्रोजेक्टाइल को फायर कर सकती है, उस रफ्तार से आप इस man portable रेलगन से प्रोजेक्टाइल को फायर नहीं कर सकेंगे। और उसका सबसे बड़ा कारण होगा पर्याप्त मात्रा में इस रेलगन को इलेक्ट्रिकल एनर्जी ना मिल पाना, जिस वजह से पर्याप्त मात्रा में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स भी जनरेट नहीं होगी। और ये सीधी सी बात है, अगर कोई man portable रेलगन है तो उसमें पावर सोर्स के लिए बैटरीज का इस्तेमाल किया जाएगा, तभी जाकर वो मैन पोर्टेबल बन पाएगी। और बैटरीज इतनी पावरफुल नहीं होती हैं कि वो इतनी बड़ी अमाउंट में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स को जनरेट कर सकें। और चलो मान भी ली जाए कि किसी तरह से ऐसी बैटरीज डेवलप की जाती हैं जो इसकी पर्याप्त इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स को जनरेट कर भी दें, लेकिन फिर भी एक प्रॉब्लम आएगी उस बैटरी के डिस्चार्ज होने की, क्योंकि अगर कोई बैटरी इतनी ज़्यादा पावर जनरेट कर रही है तो वो डिस्चार्ज भी उतनी ही जल्दी होगी और उसे फिर जल्दी जल्दी रिचार्ज करने की जरूरत पड़ेगी। और ऐसा करने के लिए इसमें इस्तेमाल करने होंगे फास्ट चार्जिंग कैपेसिटर सिस्टम। और वर्तमान समय में जितने भी कैपेसिटर्स हैं वो बहुत ही स्लो चार्ज होते हैं, और जो बड़े कैपेसिटर्स हैं यानी कि जो ज़्यादा चार्ज को कैरी कर सकते हैं उनको चार्ज होने में समय भी उतना ही ज़्यादा लगता है। हाँ, लेकिन ये जरूर है कि इस तरह की man portable रेलगन से जो बुलेट फायर होगी उसकी रफ्तार किसी कन्वेंशनल गन से फायर होने वाली बुलेट से ज़्यादा होगी। लेकिन अगर बुलेट या प्रोजेक्टाइल की रफ्तार बढ़ रही है तो आप ये मान के चलिए कि उसका रिकॉइल भी बढ़ेगा, और रिकॉइल अगर ज़्यादा होगा तो उसे ऑपरेट करना भी उतना ही मुश्किल होगा। चलो एक बार के लिए मान लेते हैं कि अगर man portable रेलगन को बनाने के लिए एक ऐसा पावर सोर्स मिल गया है जो कि पर्याप्त मात्रा में काफ़ी लंबे समय तक इलेक्ट्रिकल एनर्जी को जनरेट कर सकता है। और अगर आपने आयरन मैन मूवी देखी है तो उसमें बात की गई है एक आर्क रिएक्टर की। हालांकि वो केवल मूवी में है, असल में ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी हम मान के चल रहे हैं कि हमारे पास ऐसा ही कुछ पावर सोर्स आ जाता है और कुछ भी करके हम इसके रिकॉइल को भी कंट्रोल कर लेते हैं। लेकिन इसके बाद भी इस man portable रेलगन में एक और सबसे बड़ी समस्या आएगी और वो आएगी इसके हीटिंग की, क्योंकि हमने अपने पहले रेलगन वाली वीडियो में भी बताया था कि रेलगन की एक लिमिटेशन ये भी है कि आप इससे लगातार फायर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि लगातार फायर करने की वजह से इसकी जो रेल्स, जो कॉइल्स हैं वो काफी ज्यादा हीट हो जाती हैं। और अगर रेलगन प्रॉपर एनर्जी जनरेट कर रही है तो वो कम से कम 2 से 3 राउंड फायर किए जाने के बाद ही ओवर हीट हो जाएगी और वो इतनी हीट होगी कि उसे ठंडे होने तक आप उसे इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। हालांकि जो अमेरिका है वो भी काफी समय से इन रेलगन्स को बैटलफील्ड में इस्तेमाल करने की कई तरह की योजनाएं बना रहा है और अमेरिका इस रेलगन टेक्नोलॉजी को मिनिएचराइज करने पर भी काफी तेजी से काम कर रहा है। लेकिन फिर भी इस तरह के अभी तक जितने भी प्रोटोटाइप बने हैं उन सभी में इस तरह की लिमिटेशंस दूर नहीं हुई हैं। और वैसे भी जो man portable रेलगन होगी वो एक तरीके की कॉइल गन होगी और उसमें रेल्स के बजाय कॉइल्स का इस्तेमाल ज्यादा किया जाएगा। तो अगर इसका कंक्लूजन देखें तो हमारे ओपिनियन में एक man portable रेलगन को प्रैक्टिकली पॉसिबल करना मुश्किल तो है लेकिन नामुमकिन नहीं है। और हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि साइंस एंड टेक्नोलॉजी की ऐसी कमाल की चीज़ है जो हमको कई सालों से हर बार चौंकाती आई है और आगे भी भविष्य में ये हमको अलग अलग चीज़ों से चौंकाती रहेगी। और एक man portable रेलगन को बनाने के लिए 3 मेन चीज फिक्स करने की सबसे ज़्यादा जरूरत है। पहली, प्रॉपर पावर सप्लाई और एक फास्ट चार्जिंग कैपेसिटर सिस्टम। दूसरा, एक ऐसा लाइट रिकॉइल सिस्टम जो वजन भी कम करे और साथ ही साथ रेलगन के हाई रिकॉइल फोर्स को भी हैंडल कर सके। और तीसरा, छोटा और लाइट लॉन्ग एंड्योरेंस वाला हाई वोल्टेज सिस्टम। और वैसे अगर एक तरीके से देखा जाए तो कन्वेंशनल फायर आर्म के ऊपर इस रेल गन का कोई खास एडवांटेज मिलने वाला है नहीं। भले ही इससे प्रोजेक्टाइल की रफ्तार तेज हो जाएगी, लेकिन फिर भी वर्तमान समय में जो कन्वेंशनल फायर आर्म है उनका जो डैमेज है वो जरूरत के हिसाब से बिल्कुल पर्याप्त है।
अब अगर आपको अपनी गन से किसी टैंक को उड़ाने की इच्छा है तो ऐसे में रेल गन काफी मददगार साबित हो सकती है। और बाकी अगर आपको हमारे इस तरह की वीडियोस पसंद आती हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर करा करें और इसी उम्मीद के साथ हम इस वीडियो का लाइक टारगेट रख रहे हैं 30,000। तो हमारे आज के इस एपिसोड के लिए इतना ही। अगर आपको यह एपिसोड पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आपका कोई सवाल या फिर सुझाव हो तो उसे कमेंट सेक्शन में शेयर करें। बाकी अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।